24 जून को गुलाबी बाग में 70 लाख की लूट के मामले में शकरपुर की स्टार टू की क्राइम ब्रांच ने गीता कॉलोनी से एक आरोपी को गिरफ्तार किया। क्राइम ब्रांच स्टार टू की टीम के एसीपी अरविंद कुमार की देखरेख में एक टीम बनी थी, जिसमें इंस्पेक्टर दिनेश कुमार, इंस्पेक्टर अरुण सिद्धू, SI हवा सिंह, ASI सुभाष, हेड कांस्टेबल अवधेश, कांस्टेबल कुलदीप इस टीम में शामिल थे। रविवार की शाम को एक गुप्त सूचना मिली थी कि गीता कॉलोनी ब्लॉक 14 लेबर चौक के पास एक आरोपी आने वाला है, जिसके बाद टीम ने जाल बिछाया और रविवार की रात को आरोपी को गिरफ्तार कर लिया। पूछताछ में आरोपी का नाम रविंद्र बताया गया, जिसको गिरफ्तार कर लिया और बाकी छह आरोपियों को पकड़ने के लिए पूछताछ जारी है और टीम बना दी है। वहीं बता दें कि 70 लाख के मामले में अरविंद नाम के बदमाश को गिरफ्तार किया, उसके पास से बारह लाख सत्तर हजार रुपये भी बरामद किए हैं। आपको बता दें कि इस मामले में पांच बदमाश बताए जा रहे थे, जिसमें से एक आरोपी को गिरफ्तार कर लिया है, बाकी की पुलिस तलाश कर रही है और कैश बरामद की कोशिश कर रही है। वहीं पुलिस की कई एजेंसियां और दिल्ली पुलिस के स्टाफ भी लगा हुआ है। इस मामले में शकरपुर की क्राइम ब्रांच स्टार टू की टीम ने आरोपी को पकड़ के सफलता हासिल की है।